सुप्रभात बच्चों, कक्षा चौथी, विषय हिंदी, उप विषय पाठ बारह, Gubbare ki Aatmkatha। पुस्तक का नाम नई gulmohar Hindi pathya पुस्तक। व्याख्यान दो। बच्चों, आज हम व्याख्यान दो में पाठ को पढ़ेंगे। पाठ में आए कठिन शब्द, शब्दार्थ, प्रश्न उत्तर व भाषा ज्ञान के बारे में जानेंगे। मेरा नाम गुब्बारा है। मेरा जन्म दो शताब्दी ईसा पूर्व चीन में हुआ था, परंतु तब मेरा रंग रूप ऐसा नहीं था जैसा मैं आज रंग बिरंगा दिखाई देता हूँ। बताया जाता है कि तब मुझे कागज से बनाया जाता था। कागज से गुब्बारे बनाए जाने का वर्णन जापान की पुरानी पुस्तकों में भी मिलता है, किंतु कागज से बना होने के कारण मैं हवा में नहीं उड़ सकता था। यह विचार सोलह सौ तैंतालीस ईस्वी में इटली के वैज्ञानिक टोरिसेली के दिमाग में उत्पन्न हुआ कि मुझे हवा में उड़ाया जा सकता है। इसके उपरांत विचार किया गया कि यदि कागज के गोले में यानी मुझमें हवा से हल्की कोई गैस भरी जाए तो मैं हवा में उड़ सकता हूँ। इसके बाद ही गर्म हवा से भरे मेरे रूप की खोज हुई और मैं बाजार में बिकने लगा।
मुझे वास्तव में हवा में उड़ने के काबिल सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में बनाया गया। फ्रांस के वैज्ञानिक जे ए चार्ल्स ने हाइड्रोजन गैस की खोज की, जो हवा से हल्की थी। अब मुझमें इस गैस को भरकर बाज़ार में बेचा जाने लगा। परंतु अभी मैं अपने पूर्ण विकसित रूप में नहीं आ पाया था। सन अठारह सौ उनतालीस में चार्ल्स गुडईयर ने मेरे विकास का मार्ग सुगम कर दिया। उन्होंने एक पतली रबड़ बनाई। यह रबड़ मज़बूत भी थी और इसमें लचक भी थी। अब इस रबड़ से मुझे बनाया गया। मुझमें हाइड्रोजन गैस भरकर बेचा जाने लगा और मैं हवा में उड़ने लगा। आज मैं अपने पूर्ण विकसित रूप में बाज़ार में उपलब्ध हूँ। मुझे आप मनचाहे रंग और आकार में खरीद सकते हैं। मेरे शरीर पर बनी रंग बिरंगी आकृतियों को देखकर बच्चे बहुत खुश होते हैं और बच्चों को खुश देखकर मैं भी बहुत खुश होता हूँ। पाठ में आए कठिन शब्द हैं। नंबर एक, शब्दी। नंबर दो, वैज्ञानिक। नंबर तीन, उत्पन्न। नंबर चार, फ्रांस। नंबर पाँच, हाइड्रोजन। नंबर छः, उपलब्ध। नंबर सात, मार्ग। नंबर आठ, आकृतियाँ।
बच्चों, अब हम पाठ में आए शब्दों के अर्थ जानते हैं। नंबर एक, पूर्व। पूर्व का अर्थ है पहले। नंबर दो, वर्णन। इसका अर्थ है विस्तारपूर्ण कथन या उल्लेख। नंबर तीन, उत्पन्न। इसका अर्थ है पैदा या जन्मा। नंबर चार, उपरांत। इसका अर्थ है बाद। नंबर पाँच, काबिल। इसका अर्थ है योग्य या लायक। नंबर छः, विकसित। इसका अर्थ है उन्नत। नंबर सात, विकास। इसका अर्थ है उन्नति। नंबर आठ, मार्ग। इसका अर्थ है रास्ता। नंबर नौ, सुगम। इसका अर्थ है आसान। नंबर दस, लचक। इसका अर्थ है किसी वस्तु के दबने या झुकने का गुण। नंबर ग्यारह है उपलब्ध। इसका अर्थ है मौजूद। नंबर बारह है आकृति। इसका अर्थ है रूप। नंबर दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न क, गुब्बारे का जन्म कब और कहाँ हुआ? उत्तर है, गुब्बारे का जन्म ईसा से दो शताब्दी पूर्व चीन में हुआ। प्रश्न ख, पहले गुब्बारा हवा में क्यों नहीं उड़ता था? उत्तर है, पहले गुब्बारा कागज़ का बनाया जाता था। कागज़ से बना होने के कारण ही यह हवा में नहीं उड़ सकता था।
प्रश्न ग, वैज्ञानिक टोरिसेली के दिमाग में क्या विचार उत्पन्न हुआ? उत्तर है, वैज्ञानिक टोरिसेली के दिमाग में विचार उत्पन्न हुआ कि गुब्बारे को हवा में उड़ाया जा सकता है। प्रश्न घ, गुब्बारे के विकास का मार्ग किसने सुगम बनाया? उत्तर है, चार्ल्स गुडईयर ने गुब्बारे के विकास का मार्ग सुगम बनाया। इन प्रश्नों पर पुनः दोहराते हैं। प्रश्न क, गुब्बारे का जन्म कब और कहाँ हुआ? उत्तर है, गुब्बारे का जन्म ईसा से दो शताब्दी पूर्व चीन में हुआ। प्रश्न ख है, पहले गुब्बारा हवा में क्यों नहीं उड़ता था? उत्तर है, पहले गुब्बारा कागज़ का बनाया जाता था। कागज़ से बना होने के कारण ही यह हवा में नहीं उड़ सकता था। प्रश्न ग, वैज्ञानिक टोरिसेली के दिमाग में क्या विचार उत्पन्न हुआ? उत्तर है, वैज्ञानिक टोरिसेली के दिमाग में विचार उत्पन्न हुआ कि गुब्बारे को हवा में उड़ाया जा सकता है। प्रश्न घ, गुब्बारे के विकास का मार्ग किसने सुगम बनाया? उत्तर है, चार्ल्स गुडईयर ने गुब्बारे के विकास का मार्ग सुगम बनाया।
बच्चों, अब है भाषा ज्ञान। अब हम भाषा ज्ञान को जानते हैं। नंबर एक, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए। बच्चों, वाक्य दिया होता है उसको एक शब्द में कैसे लिखते हैं, यह वाक्यांश के लिए एक शब्द कहलाता है। जैसे अब हम जानेंगे क, सौ वर्ष की अवधि। तो बच्चों, जो सौ वर्ष की अवधि है उसके लिए एक शब्द में हम क्या लिखेंगे? शताब्दी। यह वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। ख, जो विज्ञान का ज्ञाता हो। बच्चों, जो विज्ञान का ज्ञाता हो इसको एक शब्द में हम लिखेंगे वैज्ञानिक। ग, जिसमें जानने की इच्छा हो, इसका वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा जिज्ञासु। घ, जो दूर की सोचे, इसका वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा दूरदर्शी। एक बार पुनः दोहराते हैं। क, सौ वर्ष की अवधि, शताब्दी। ख, जो विज्ञान का ज्ञाता हो, वैज्ञानिक। ग, जिसमें जानने की इच्छा हो, जिज्ञासु। घ, जो दूर की सोचे, दूरदर्शी। नंबर दो, दिए गए शब्दों के हिंदी पर्याय लिखिए। क, पुस्तक, इसका हिंदी पर्याय है किताब। ख, मार्ग, इसका हिंदी पर्याय है रास्ता। ग, हवा, इसका हिंदी पर्याय है वायु। घ, काबिल, इसका हिंदी पर्याय है योग्य। ङ, मजबूत, इसका हिंदी पर्याय है शक्तिशाली। च, खुश, इसका हिंदी पर्याय है प्रसन्न।
नंबर तीन, र के विभिन्न रूपों और रे की सहायता से इन शब्द समूहों को शब्द बनाइए। क, पूर्व। र की मात्रा लगाएँगे तो बन जाएगा शब्द पूर्व। ख, वर्णन। र की सहायता से शब्द बनेगा वर्णन। ग, चार्ल्स। र की सहायता से शब्द बना चार्ल्स। घ, आकृति। र की सहायता से शब्द बना आकृति। ग, हाइड्रोजन। र की सहायता से शब्द बना हाइड्रोजन। च, फ्रांस। र की सहायता से शब्द बना फ्रांस। नंबर चार, निम्नलिखित वाक्यों में उचित विराम चिन्हों का प्रयोग कीजिए। क, परंतु तब मेरा रंग रूप ऐसा नहीं था जैसा मैं आज दिखाई देता हूँ। बच्चों, इसमें हमें विराम चिन्ह लगाने हैं। तो देखिए कहाँ पर हम विराम चिन्ह लगाएँगे। परंतु तब मेरा रंग रूप, यहाँ पर बच्चों योजक चिन्ह लगेगा, ऐसा नहीं था। यहाँ पर अल्प विराम, जैसा मैं आज दिखाई देता हूँ, और अंत में पूर्ण विराम। ख, जे एस चार्ल्स ने हाइड्रोजन गैस की खोज की जो हवा से हल्की थी। जे, इसके बाद संक्षिप्त चिन्ह, एस, इसके बाद बच्चों संक्षिप्त चिन्ह, चार्ल्स ने हाइड्रोजन गैस की खोज की जो हवा से हल्की थी। अंत में पूर्ण विराम।
ग, यह रबड़ मज़बूत भी थी और इसमें लचक भी थी। इस वाक्य में कहाँ पर पूर्ण विराम लगेगा यह हम जानेंगे। यह रबड़ मज़बूत भी थी और इसमें लचक भी थी। पूर्ण विराम। घ, मुझे आप मनचाहे रंग और आकार मुझे आप मनचाहे रंग और आकार में खरीद सकते हैं। इसमें बच्चों हम कहाँ पर विराम चिन्ह लगाएँगे यह हम जानते हैं। मुझे आप मनचाहे रंग और आकार में खरीद सकते हैं। अंत में पूर्ण विराम। पाठ बारह है Gubbare ki Aatmkatha. व्याख्यान दो, गृह कार्य। बच्चों, आज आपका गृह कार्य है कक्षा में कराए गए कठिन शब्द और शब्दार्थ अपनी कॉपी में सुंदर लेख में लिखो। पाठ बारह, Gubbare ki Aatmkatha. व्याख्यान एक, गृह कार्य का हल। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क, आज का गुब्बारा कैसा दिखता है? उत्तर है, आज का गुब्बारा रंग बिरंगा दिखता है। प्रश्न ख, पहले गुब्बारा किससे बनाया जाता था? उत्तर है, पहले गुब्बारा कागज से बनाया जाता था। प्रश्न ग, गुब्बारे को हवा में उड़ने के काबिल कब बनाया गया? उत्तर है, गुब्बारे को हवा में उड़ने के काबिल सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में बनाया गया।
बच्चों, एक बार नंबर तीन, र के विभिन्न रूपों और री की सहायता से इन शब्द समूहों को शब्द बनाइए। इसको दोहराते हैं। क, पूर्व। इसमें र की सहायता से शब्द बनेगा पूर्व। बच्चों, ये र का रूप है। ख, वर्णन। र की सहायता से शब्द बना वर्णन। ये र का रूप है जो ऊपर लगता है, रेफ जिसको हम बोलते हैं। ग, चालस। रेफ र का ही रूप है, र की सहायता से बनेगा चार्ल्स। घ, आकृति। बच्चों, इसमें री की सहायता से शब्द बना आकृति। जो नीचे लगता है वो री का रूप है। ठीक है बच्चों। अंग हाइड्रोजन। यहाँ पर ये र का रूप है, हाइड्रोजन। बच्चों, ये री का रूप है और ये र का रूप है, ये आप ध्यान रखना। च, फांस। र की सहायता से शब्द बना फ्रांस। उम्मीद है आपको यह समझ आया होगा। धन्यवाद।